नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल पे आपका स्वागत है दोस्तों आज हम आपको बताएंगे मूली के बारे में मूली एक सबजी है जिससे सभी लोग परीचित है मूली के बारे में एक कहावत प्रसित है सुबह की मूली अमरित दिन की मूली मूली और रात की शुली मतलब यह है कि सुबह को मूली खाना अमरित की तरफ आदे मंद है दिन में मूली खाना भी गुड़कारी है लेकिन रात में मूली दर्द देने वानी होती है मूली खाने को पचाती है लेकिन खुद देर में पचती है इस खराबी को दूर करने के लिए मूली के पत्ते भी साथ में खाना चाहिए खाने में मूली और दही का साथ अच्छा नहीं माना जाता कुछ लोगों को पेट में दर्ध हो जाता है मूली का सभाव थंड़ा है थंड़े सभाव वालों को मूली का प्रयोग सोच समझ कर करना चाहे मूली का नमक या मूली खार पेट के दर्ध गैस और गुर्दे की पत्री तोड़ने में काम्याब है मूली के पौधे में खुबसूरत फूल्ट खिलते हैं पूलचार पंखूरी का होता है इसमें सरसो की फलियों के तरफ फलिया लगती है ये फलिया सरसो की फलियों से मोटी होती है क्योंकि मूली का बीच सरसो के बीच से दोगुना बड़ा होता है इसका बीच बिलकुल गोल नहीं होता है बलकि कुछ चपता होता है यह फलिया कच्छी अवस्था में सबजी बनाकर खाई जाती है इनके फाइदे भी वही है जो मूली के हैं मूली बवासिर में भी फाइदा करती है मूली को सबकर लगाकर खाने से बाल मजबूत होते हैं और उनका गिरना बंद हो जाता है मूली को सिरके में डाल कर पका लिया जाए तो ये बड़े हुए जिगर और बड़ी हुई तिली के बड़ी दावा बन जाती है मूली के सलाद पर काली मिर्श और नमक छिलक कर दोबहर में खाने से बढ़ा हुआ पेट कम हो जाता है लेकिन इसका सेवन नियमी किया जाए और दोबहर में खाने के मात्रा आधी कर दी जाए मूली जॉन्डिन्स में भी फाइदा करती है इसकी सबजी बनाकर खाने से बहुत लाव होता है अगर आपको हमारी जानकारी पसंद आए हो तो हमारी चैनल को लाइक, शेर, सबस्क्राइक करना ना भूले धन्यवाद